Hello guys, how are you and welcome back to my channel Biology Believe. आज हम NCERT से स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन्स पढ़ेंगे। और गाइस मैं बता देती हूँ कि ऑलरेडी हम लोग ने इसका फुल स्ट्रक्चर विथ डायग्राम हम लोग देख चुके हैं in our notes, but turn to the NCERT because NCERT is important guys. हमने समझ लिया था कि क्या होता है in the notes, but now it's time for the NCERT guys. So let's let's started with the each and every points of your NCERT. ठीक है, each actin thin filament is made of two filaments, actin helical wound each other. देखो जो एफ एक्टिन है वो देखो बॉल लाइक स्ट्रक्चर में राउंडेड है कि नहीं, जैसे थ्रेड का दो बॉल रखो उसको ट्वेल कर दो, वो शेप में है कि नहीं, ठीक है, that is what your F actin. और मैं बताई थी एफ एक्टिन कैसे बनता है। एफ एक्टिन बनता है एक ग्लोब्यूलर फॉर्म से, ठीक है, उसको हम लोग जब एम जी टू प्लस करते हैं तब उसमें क्या बनता है, वो पॉलीमर बनता है, ठीक है। देखो इसमें ऑलरेडी लिखा each F actin is polymer of monomeric of G globular actin. पर एक चीज़ नहीं लिखा है, हैशटैग करके लिखो, ये जो पॉलीमर से सॉरी मोनोमर से पॉलीमर बनता है that is from the M G two plus. All right guys, two filaments of another protein tropomyosin also close to the F actin throughout its length. देखो जो ट्रोपोमायोसिन है वो ऐसे है कि नहीं, इसमें साथ में ये क्या काम करता है, ये टैप लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। अगर यही बस रहेगा तो जो हमारा मसल्स है वो अकड़ जाएगा, वी डोंट वांट that. तो ये टैप जैसे काम करता है, उसको बांध के रखता है, ठीक है। A complex protein troponin is distributed at regular intervals of the tropomyosin. अब जो ट्रोपोनिन है वो देखो ट्रोपोमायोसिन से अटैच है कि नहीं, सारा अटैच है इन योर ट्रोपोमायोसिन। जो एक ये जो ट्रोपोमायोसिन से अटैच होता है that is called T P M, और टी पी सी मीन्स होता है व्हाट, जो कैल्शियम अटैच करे और एक इनहिबिट करे T P I. All right guys, in the resting state subunit tropomyosin active site for the myosin of actin filaments. और यहाँ पर मायोसिन देखो, ये मायोसिन का जो यहाँ पर स्ट्रक्चर वो यहाँ पर प्रेजेंट रहता है ऊपर में। एंड अब देखो मायोसिन और एक्टिन में ये है कि जब मायोसिन और एक्टिन का इंटरेक्शन होगा तभी क्या होगा, कॉन्ट्रैक्शन होगा guys. All right, I hope that much is clear to you all, क्योंकि ऑलरेडी तो क्लियर हो ही चुका है। हम लोग ने जब with the help of diagram जब हमने देखा था ईच एंड एवरी स्टेप, और वो सारे स्टेप को मैं अभी और यहाँ पर रिवाइज करवा दी in the NCERT, which is more helpful, ठीक है।
Each myosin thick filament is polymerized protein. जितने भी मायो मायोसिन है थिक फिलामेंट है वो सब पॉलीमराइज्ड प्रोटीन है, ठीक है। Many monomeric protein called meromyosin, ठीक है। Constitute thick filament, each meromyosin has two part, globular head, short arm and tail. The former being called heavy meromyosin, ठीक है। देखो यहाँ पर हेड, क्रॉस आर्म और इसको हम लोग टेल बोलते हैं, ठीक है। This head and cross arm is your watch H M M, heavy meromyosin, और ये जो टेल का पार्ट होता है that is your light meromyosin, ठीक है। The H M M components short arm project outward at regular distance and angle from the polymerized myosin filament cross arm. The globular head is active ATPase enzyme and has binding site of ATP and active site for actin. अब देखो क्या होता है इसमें, एटीपेज का बाइंड होना बहुत ज़रूरी है for what your energy production. जब तक एनर्जी प्रोडक्शन नहीं होगा तब तक हमारा मसल्स अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा, ठीक है guys. I hope this much is clear to you all. और मैं जितना भी पढ़ाऊंगी, एक लेक्चर होगा हमारा इन नोट्स में और एक लेक्चर होगा हमारा वही वही टॉपिक को in the NCERT, because you know, you all know कि कितना इंपॉर्टेंट होता है NCERT हमारे लिए, ठीक है। ऑल राइट गाइस, ठीक है। So keep study, be happy and thanks for watching.